नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Vivek Bhardwaj. आप देख रहे हैं हमारा चैनल technology with Vivek, जहां हम मोबाइल और कंप्यूटर टेक्नोलॉजी से जुड़े हुए काफ़ी सारे वीडियोस लेकर आते रहते हैं। आइए दोस्तों, आज का जो वीडियो लेकर आए हैं वो Facebook और आपकी जीमेल आईडी से रिलेटेड है। दोस्तों, आप में से जितने लोगों ने जो है जीमेल आईडी Facebook में दी होगी, Facebook बनाते टाइम या Facebook को बाद में सिक्योर करने के लिए, उनके साथ दोस्तों होता क्या है कि आपका जो सोशल का सेक्शन होता है जीमेल आईडी पर, वो बहुत ज़्यादा भर जाता है Facebook के कुछ एक्शन से। तो मैं आपको वह चल के दिखाता हूँ। आप यहाँ नोटिफिकेशन में आइए। देखिए दोस्तों, ये जो नोटिफिकेशन आप देख रहे हैं यहाँ पर, ये जितने भी नोटिफिकेशन हैं इनको कस्टमाइज़ किया जा सकता है। आप देख रहे होंगे सबके सामने एसएमएस और ईमेल लिखा है। तो एसएमएस तो क्योंकि आपने फ़ोन को लिंक नहीं किया होगा तो आपको एसएमएस नहीं आता है, लेकिन आप यहाँ ध्यान से देखिए दोस्तों, और जिन्होंने फ़ोन को भी लिंक किया होगा उनको प्रॉपर एसएमएस भी आता होगा। ये जो ईमेल है, अगर कोई भी व्यक्ति आपके Facebook पे कमेंट करेगा, मतलब कि आप इमेजिन करिए कि आपको चार कमेंट आए, तो आपको क्या होगा, चार मेल आएंगे। चार लोगों ने टैग किया तो आपको चार बार टैगिंग का जो है मेल आएगा। रिमाइंडर आया, कोई एक्टिविटी आई, ये जो बर्थडे आया, ग्रुप्स आए दोस्तों, वीडियो, ये सभी जो है बार बार जाकर आपके ईमेल में चले जाते हैं। मैं पहले कमेंट्स पर ले लेता हूँ। ये देखिए, ये पुश ईमेल एसएमएस। अब जो मेरा मैंने जीमेल दिया है वहाँ पर ये ज़रूर जाएगा। आप कभी अपने सोशल के सेक्शंस में जाकर देखेंगे तो वहाँ पर आपको लिखा होता है, अगर आपके दोस्त ने आपके एक छोटे से फ़ोटो पर कमेंट भी किया है तो वो मेल के थ्रू आपको बताया जाता है। अब होता क्या है दोस्तों, क्योंकि मैंने आज तक सिर्फ ये एनालाइज़ किया है कि इसको कभी भी ये कुछ भी ढूंढने के लिए हम कभी तो जीमेल पे गए नहीं, लेकिन जीमेल पर हमारा डेटा इतना भर जाता है, हम सालों से Facebook चला रहे हैं। तो इन चीज़ों से बचने के लिए आपको करना क्या है, अगर आप पुश नोटिफिकेशन रखते हैं, बहुत अच्छी बात है, क्योंकि Facebook ज़्यादातर लोग चलाते हैं, ज़्यादा टाइम चलाते हैं। तो आपको करना क्या है, यहाँ पे आके इन सारे सेक्शंस को इस तरह से देखना है कि ये देखिए, मैं यहाँ से एसएमएस और ईमेल को जो है बंद कर रहा हूँ। मैं पुश बंद इसलिए नहीं कर रहा हूँ क्योंकि ये मैं सभी लोगों के लिए वीडियो बना रहा हूँ। अगर मैं मेरे लिए खुद कर रहा होता तो मैं इसको भी जो है यहाँ से बंद कर लेता। अब देखेंगे दोस्तों, आप यहाँ कमेंट्स देखेंगे तो ये कमेंट्स में अब आ गया है इन ऐप ओनली। तो अब मुझे सिर्फ यहाँ मेरे ऐप में दिखाई देगा, इसके बाद ये कहीं नहीं दिखाई देगा। ऐसे ही मैं टैग्स, ये देखिए अब ये कितना लिखा है, get notification when you are tagged by anyone, friends of friend, friends. तो ये देखिए टैग के लिए भी कितने सारे जो है मुझे यहाँ पर वो नोटिफिकेशन दे रखे हैं। तो मैं जो है इनको देखिए यहाँ से बंद कर लेता हूँ। Receive notification for batch mentions, post you commented on, join groups.
people you mention before, तो इनको आप अपने अकॉर्डिंग जो है कस्टमाइज़ यहाँ से कर सकते हैं। इसी के साथ दोस्तों ये आप देखिए फ्रेंड रिक्वेस्ट जो है, आप फ्रेंड रिक्वेस्ट एक ऐसी चीज़ है, आप इसको चाहे मेल पर ले लें, कहीं भी ले लें, आपको पता चलता रहेगा कि किसने आपको फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजी है। एक बर्थडे, तो बर्थडे को जैसे देखिए ये अलाउ नोटिफिकेशन ऑफ Facebook, हमने Facebook पे भी इसको बंद कर रखा है। जैसे ही मैं इसको ऑन करूँगा तो ये तीनों ऑप्शन तो आ ही जाएंगे, ये मुझे Facebook पर भी नोटिफिकेशन देगा, और ये पुश, ईमेल और एसएमएस, तो मैंने तो इसको ऑलरेडी दोस्तों यहीं से बंद कर रखा है, ये टर्न ऑफ है, तो यहाँ पे कोई भी बर्थडे का जो है नोटिफिकेशन नहीं आता है। इसी तरीके से आप ग्रुप्स देख सकते हैं, इवेंट्स देख सकते हैं। तो दोस्तों इसको आप कस्टमाइज़ कीजिए। इस वीडियो को बनाने का आशय मेरा यही था कि ये जो है आपके Gmail को ना भर पाए, और ये Gmail को बहुत ज़्यादा भर देता है। मैं देखिए आपको अगर मेरा Gmail यहाँ पर एक बार आपको दिखाता हूँ ओपन करके, ये देखिए दोस्तों यहाँ पे आपको अब सोशल में जो दिख रहा होगा ये, क्योंकि मैंने तो यहाँ सब कुछ बंद कर रखा है इसलिए मुझे यहाँ पर कुछ भी ऐसा नहीं आ रहा है। ये मेरा सोशल है और ये मैं इसको जो है डिलीट करता रहता हूँ। लेकिन ये जो आपको दिख रहा है 30 अप्रैल का Facebook, इस तरीके से जो है हमें लगातार मेल आते रहेंगे। जो भी कमेंट करेगा, लाइक करेगा, जो भी करेगा, बर्थडे होगा तो यहाँ पर हमें बार बार उसका मेल आता रहेगा। तो इस चीज़ से बचने के लिए जो मैंने आपको वीडियो में बताया आप भी कर सकते हैं, कस्टमाइज़ कर सकते हैं, नोटिफिकेशन को ईमेल पर, एसएमएस पर बंद कर सकते हैं। ये आपकी बहुत ज़्यादा Gmail में मेमोरी बचाएगा दोस्तों। तो इस तरीके की वीडियो के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।